जय हिंद दोस्तों, Kuldeep Singh here, welcome to SocioPedia. हम लोग बात कर रहे हैं चैप्टर 1 की of your Ncert class plus one, that is understanding sociology की। सो, पहले पार्ट में मैंने जो है ब्रॉडली चैप्टर 1 में काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस कर ली थी और एक पार्ट छोड़ दिया था, that was scope of sociology with respect to other disciplines, क्योंकि ये पर्टिकुलर टॉपिक जो है वो, अ, UPSC optional में काफ़ी ज़्यादा लाइक इंपॉर्टेंट है और इसका जो मटेरियल है वो काफ़ी ज़्यादा रेयर है, मतलब देखने को नहीं मिलता, इवन स्कॉलरली बुक्स में नहीं मिलता देखने के लिए। तो इसको मैंने सोचा कि और डीप में थोड़ा सा हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। सो गाइस, इसको हम लोग यहाँ पे पूरा कर लेते हैं और इसी के साथ जो है मैं आपको चैप्टर 1 के क्वेश्चंस भी दूंगा, so that you can again जो भी हमने चीज़ें यहाँ पे पढ़ी हैं उसको रिवाइज कर सकें। तो चलिए फटाफट से हम लोग इस सेशन को करते हैं स्टार्ट। अगेन जो हमने बात करी थी स्कोप के बारे में, ठीक है। सो स्कोप बेसिकली क्या चीज़ होती है? स्कोप अगर मैं किसी डिसिप्लिन के बारे में बात करता हूँ तो इट इज़ ऑल अबाउट कि वो पर्टिकुलर टॉपिक या वो पर्टिकुलर डिसिप्लिन जो है क्या चीज़ें पढ़ने की कोशिश कर रहा है, क्या उसका जो है होराइजन है, क्या क्या एरिया जो है वो कवर करता है। Now as far as sociology is concern, इसका जो है बहुत ही वाइड स्कोप देखने को मिलता है, क्योंकि इसमें हम लोग बहुत, small face to face interactions को भी पढ़ते हैं, एज वेल एज हम बड़े बड़े सोशल इश्यूज़ को, नेशनल इश्यूज़ को, इवन इंटरनेशनल इश्यूज़ को भी हम लोग यहाँ पे पढ़ने की कोशिश करते हैं। So face to face interaction जैसे कि लाइक Ncert में लिखा है like shopkeepers, customers, teachers and students की, या even national and global issues को हम लोग यहाँ पे जो है थोड़ा बहुत देखने की कोशिश करते हैं, ठीक है जी। Now sociology जो है it is part of the other social sciences also, जहाँ आप जिनका as far as subject matter की मैं बात करूँ तो बहुत ज़्यादा सिमिलर है। दैट इज हम लोग यहाँ पे क्या पढ़ रहे हैं, हम लोग यहाँ पे इंडिविजुअल्स uh, को पढ़ते हैं विज-अ-वी इन सोसाइटी, ठीक है जी। तो इस इंडिविजुअल के साथ जब भी हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं तो और बहुत सारी सोशल साइंस आती हैं, जैसे कि you will find anthropology, economics, political science, history, psychology, बहुत सारे इस तरह के सोशल साइंसेज जो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं इंडिविजुअल के साथ जो है डील करते हैं, जिससे कि Sociology भी डील करती है। और यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलता है, हमें इन पर्टिकुलर सोशल साइंस के साथ जो है इंटरेक्शन देखने को मिलता है, इनमें जो है एक, एक कन्फ्लुएंस देखने को मिलता है, एक सिनर्जी देखने को मिलती है। इसके अलावा जो है कई कई जगह में हम लोग डिफरेंसेस भी देखने को मिलते हैं। तो स्कोप में हम लोग जो है जब हम दूसरे डिसिप्लिन, जो दूसरे सोशल साइंस के डिसिप्लिन के साथ हम लोग जब Sociology को इक्वेट करते हैं तो हमें ये differences as well as similarities जो है वो देखने को मिलती हैं, ठीक है। या हमको इनको थोड़ा बहुत आइडिया लेना होता है। नाउ स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, दैट is कि भाई जो uh, हम लोग डिफरेंसेस यहाँ पे बता रहे हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा हम लोग उसे वाटर टाइट डिफरेंसेस नहीं बोल सकते, या उसको हम लोग ये नहीं बोल सकते कि ये तो बिल्कुल रिजिड डिफरेंसेस है between one social science and other social science. बहुत ही ज़्यादा जो है हम लोग देखते हैं कि एक दूसरे के साथ जो है इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है और एक रिजिड हम लोग डिस्टिंक्शन दो सोशल साइंसेस के बीच में नहीं कर सकते, ठीक है। यही Ncert बोलता है कि there is no clear cut distinction between social sciences, all of them share common range of interest. Interest जो है वो देखने मिलते हैं और डिसिप्लिन्स कहीं ना कहीं जो है एक दूसरे से बोरो करते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छी लाइन लिखी है कि to differentiate social sciences would be to exaggerate the differences and gloss over the similarities. Means अगर सिमिलैरिटीज़ को हम लोग ग्लॉस ओवर कर दें, एग्जैजरेट को, डिफरेंसेस को एग्जैजरेट कर दें, तब हम लोग कहीं ना कहीं जो है सोशल साइंस के जो सब्जेक्ट्स हैं इनको हम लोग Sociology से डिफरेंशिएट कर सकते हैं या सोशल, सोशल साइंसेज को एक दूसरे से डिफरेंशिएट कर सकते हैं गाइस, ठीक है जी। सो ये क्वेश्चन जो है, ये स्टेटमेंट, इस तरह की स्टेटमेंट हमें 10 मार्क्स से पूछ भी ली जाती है कि भाई इसको इलूसीडेट करो या इसको क्लैरिफाई करो। So here you need to understand that these subject social sciences कहीं ना कहीं इंडिविजुअल के साथ ही जो है काम या इंडिविजुअल के साथ ही जो है सब्जेक्ट मैटर उनका इंडिविजुअल से ही रिलेटेड है। सो कहीं ना कहीं ये क्या करेंगे, एक दूसरे से इंटरेक्ट भी करेंगे और इनके बीच में जो है डिफरेंसेस बहुत ज़्यादा ज़्यादा वाइड आपको देखने को नहीं मिलते हैं। एंड अगर मैं बात करूँ लाइक फेमिनिस्ट थ्योरीज की या if I talk about like new stand जैसे कि फेमिनिज्म है या फिर फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव है, तो तब हम लोग जो है यहाँ पे देखते हैं कि भाई इंटरडिसिप्लिनरी नीड भी देखने को मिलती है कि जब हमें फेमिनिस्ट थियरीज के बारे में पढ़ना होता है तो we require an interdisciplinary approach, जहाँ पे अलग अलग सोशल साइंसेज हम लोग जो है काफ़ी ज़्यादा बोरो करते हैं। फॉर इंस्टेंस अगर मैं बात करूँ कि भाई हम अगर हम जेंडर रोल्स देख रहे हैं, if you want to study gender roles in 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 political science या इन इकोनॉमी, तो हम लोग उसके लिए जो है फैमिली में जेंडर डिवीजन जो है उसको समझने की कोशिश करेंगे, जो कि कहीं ना कहीं Sociology का रेल्म है, ठीक है जी। सो एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट या एक इकोनॉमिस्ट अगर जो है जेंडर रोल्स को स्टडी कर रहा है इकोनॉमी में या फिर वर्क में या फिर गवर्नमेंट में, तो वहाँ पर हम लोग क्या है Sociology कहीं ना कहीं अपने आप ही ऐड हो जाती है, कहीं ना कहीं उससे हम लोग को बोरो करना पड़ता है। तो यही मेरे कहने का मतलब है कि हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे जो डिफरेंसेस हैं वो हम लोगों को डिफरेंसेस हैं, बट इवेंचुअली क्या है कि सिमिलैरिटीज़ एंड बोरोइंग्स जो है, इंटरेक्शन जो है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती हैं। Okay, now let us talk about sociology and economics. So sociology जो है एंड इकोनॉमिक्स में क्या डिफरेंसेस हैं, क्या सिमिलैरिटीज़ के बारे में हम लोग बात करेंगे। सो इकोनॉमिक्स बेसिकली क्या है, it is study of production, distribution of goods and services. इसको हम लोग जो है इकोनॉमिक्स बोलते हैं। इसमें प्योरली आपको जो है इकोनॉमिक वेरिएबल्स देखने को मिलेंगे, जैसे price, demand, supply, money flows, outputs हैं, इनपुट्स हैं, इनके इंटररिलेशन देखने को मिलते हैं कि भाई डिमांड सप्लाई कैसे जो है प्राइस को इंक्रीज डिक्रीज करता है, मनी फ्लो किस तरह से हैम्पर करता है, वो सारी चीज़ें आपने I am sure economics में पढ़ी भी होंगी। तो यहाँ पे हम लोग क्या बेसिकली करेंगे कि हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी को समझने की कोशिश करते हैं, किस तरह से गुड्स एंड रिसोर्सेज बनाए जा रहे हैं, क्या जो है ओनरशिप फ्रेमवर्क है, रिलेशनशिप कैसा है प्रोडक्शन के अंदर, और इकोनॉमिक बिहेवियर के प्रिसाइज लॉज को हम लोग देखने की कोशिश करते हैं, ठीक है जी। I am sure हम लोगों ने इकोनॉमिक्स में ये सब चीज़ें बातें करी हुई हैं। Sociology on the other hand क्या करता है, वो जो है basically social norms, values, practices, interest and individual और सोशल सोसाइटी का जो इंटरेक्शन है इसको स्टडी करने की कोशिश करता है। दो इकोनॉमिक्स का आपको एक डिफाइंड स्कोप देखने को मिलता है, वेयर लाइक uh, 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 एक फिक्स टर्मिनोलॉजीज आपको देखने को मिलेगी, प्रिसीजन देखने को मिलेगा टर्मिनोलॉजीज में, highly focused and coherent discipline मिलेगा, इसके पॉलिसी इंप्लीकेशन बहुत देखने को मिलेंगे, uh, जो थियोरेटिकल वर्क है उसे प्रैक्टिकल एप्लीकेशन में काफ़ी अच्छे से डाला जा सकता है। येट अगर मैं बात करूँ इकोनॉमिक्स की, कि अगर हम प्योरली इकोनॉमिकल फार्मूलाज के ऊपर, इकोनॉमिक थियरीज के ऊपर रिलाई करेंगे एंड समाज में जो भी वैल्यूज़ हैं, नॉर्म्स है, कस्टम्स हैं, कल्चर है, उसको हम लोग नहीं देखेंगे तो इवेंचुअली क्या है, इवन इकोनॉमिक जो थियरीज हैं, इकोनॉमिक इकोनॉमिक जो पॉलिसीज़ है वो भी फेल हो जाती है, ठीक है। स्पेशली अगर मैं बात करूँ इन पॉलिटिकल इकोनॉमीज, है ना, पॉलिटिकल इकोनॉमीज में क्या होता है, जैसे कंट्रीज लाइक इंडिया है, इंडिया में क्या है कि भाई हम लोग आ, आ, कहीं ना कहीं हमारे कल्चर से इन्फ्लुएंस होते हैं और कल्चर से इन्फ्लुएंस्ड इकोनॉमिक डिसीजन लेते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूँ गोल्ड की, है ना, इंडिया में गोल्ड का जो है काफ़ी ज़्यादा क्रेज़ आपको देखने को मिलता है। हम लोग सेकंड लार्जेस्ट लाइक गोल्ड हम लोग का जो इंपोर्ट बिल होता है उसमें सेकंड लार्जेस्ट गोल्ड गोल्ड होता है, ठीक है, और वो भी फिजिकल गोल्ड हम लोग यूज़ करते हैं बिकॉज मिडिल क्लास जो है वो ज्वेलरी एंड वेमेन जो है वो ज्वेलरी से काफ़ी ज़्यादा गोल्ड को इक्वेट करते हैं। इसके इसके करके जो हम लोगों ने क्या कि हम लोगों ने गोल्ड के जो है फंड्स बनाने की कोशिश करी या गोल्ड बॉन्ड्स बनाने की कोशिश करी थी, बट वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हुई। क्यों? बिकॉज अगेन हमारे कल्चर में जो है फिजिकल गोल्ड का ज़्यादा चलता है, ठीक है जी। तो इसीलिए जो है इस तरह की चीज़ें जब हम लोग पॉलिसीज बनाते हैं और हम लोग कल्चर को साथ में लेके नहीं चलते तो इवेंचुअली व्हाट हैपन्स इज इससे जो है you will find that the economic policies they do not produce good result, ठीक है। सो यही हम लोग यहाँ पे बात करने की कोशिश करें कि कंप्लीटली जो है हम लोग क्या देखते हैं, दोनों uh, जो uh, आपके डिसिप्लिन है एक दूसरे से काफ़ी बोरो करते हैं, ठीक है जी। पहले बोशो कि ये आप uh, एक छोटी सी कथन है जो इन्होंने एनसीईआरटी में दे रखा है, true economic sense A true economic science would look at all the cost of economy, not only from the cost that corporations are concerned with, but also the crime society and so on, ठीक है। तो जैसे जो है कॉर्पोरेशन, जो कॉर्पोरेशंस हैं वो सिर्फ ये नहीं देखेंगे कि भाई कितना कॉस्ट है, कितना जो है बेनिफिट निकालना है एक प्रोडक्ट से, बट ये भी देखेंगे कि उस समाज में जहाँ पे उस प्रोडक्ट्स को बेच रहे हैं वहाँ पे किस तरह के क्राइम्स है, सुसाइड्स हो रहे हैं, किस तरह के जो है कल्चर है, वो सारी चीज़ें भी देखी जाती हैं। Okay, so that is how like economics and basically sociology जो है वो एक दूसरे के साथ इंटरमिंगल करते हैं, ठीक है। और भी बहुत सारे आप इंस्टेंस यहाँ पे बात कर सकते हो, जैसे कि अगर आप बात करो मार्क्सियन फिलोसफी की, मार्क्स जो है again he was thinking about society, but he was thinking about society from economic view point, economic deterministic theory भी बोलते हैं कि भाई उन्होंने देखा कि जो बेस में इकोनॉमिक इकोनॉमिक्स जो है वो बेस में मिलता है समाज के, और इकोनॉमिक जो भी रिलेशंस होते हैं प्रोडक्शन के वो कहीं ना कहीं समाज के बड़े जो स्ट्रक्चर्स होते हैं उनको इन्फ्लुएंस करते हैं, जैसे कि पॉलिटिक्स, जैसे कि इकोनॉमिक्स, जैसे कि जैसे कि एजुकेशन, जैसे कि फैमिली, मैरिज, किनशिप एंड ऑल, है ना। तो ये इस तरह से हम लोग देख सकते हैं कि इस तरह जो मार्क्स हैं, इस तरह के थिंकर्स हैं, ये कहीं ना कहीं कन्फ्लुएंस देखने में मिलता है Sociology का एंड इकोनॉमिक्स का। Okay, next is sociology and political science. So sociology and political science, basically political science जो है क्या है, कन्वेंशनल पॉलिटिकल साइंस वो क्या करता है, वो political theory and government administration इसको पढ़ने की कोशिश करता है। पॉलिटिकल थ्योरी थ्योरी में बेसिकली जो गवर्नमेंट के आइडियाज़ है, गवर्नमेंट किस तरह से फॉर्म होगी, इनके आइडियाज़ के बारे में डिस्कस किया जाता है। गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन में जो है स्ट्रक्चर, फॉर्मल स्ट्रक्चर देखा जाता है गवर्नमेंट का। बट यहाँ पे जो है मेनली हम लोग क्या कर रहे हैं, जो कन्वेंशनल पॉलिटिकल साइंस है उसमें हम लोग जो है पावर को स्टडी करते हैं इन फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन में, फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन में किस तरह से पावर जो है वो देखने को मिलती है, कैसे गवर्नमेंट के आइडियाज़ क्या होने चाहिए और फॉर्मल स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए, ठीक है। वाइल Sociology जो है इससे थोड़ा ब्रॉड जाता है। Sociology जो है ना सिर्फ पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस को देखता है, ना सिर्फ जो है पॉलिटिकल जो पावर है इसकी आइडियाज़ के बारे में डिस्कस है। आइडियाज़ चलो पॉलिटिकल साइंस में डिस्कस होते हैं, बट Sociology जो है वो क्या करता है, इन इंस्टीट्यूशंस के एक दूसरे के साथ इंटरलिंकेज भी डिस्कस करता है। इसके अलावा जो है बिहेवियर को भी बहुत ज़्यादा डिस्कस करता है, जो कि कहीं ना कहीं कन्वेंशनल पॉलिटिकल साइंस में नहीं किया जाता है, ठीक है कि नहीं। So sociology and political science यहाँ पे जो है आपको मिलते हुए दिखेंगे, जिसे हम लोग पॉलिटिकल Sociology कहते हैं। अगेन वेबर, मैक्स वेबर ने काफ़ी ज़्यादा जो है इसको प्रचलित भी किया था। पॉलिटिकल Sociology में बेसिकली हम लोग क्या देखते हैं कि हम लोग Sociology में सोशियोलॉजिकल नोशंस पढ़ते हैं पावर के एंड अथॉरिटी के, एंड उसके रिगार्डिंग जो भी इंटर कनेक्शंस है या इंटर रिलेशंस है या इंटर लिंकेजेस है विद अदर इंस्टीट्यूशन, इसको हम लोग देखते हैं, ठीक है जी। सो अगेन यहाँ पे जो है जैसे पॉलिटिकल Sociology पढ़ के आ रही है, बेसिकली पॉलिटिकल बिहेवियर को पढ़ती है कि बेसिकली पॉलिटिकल बिहेवियर किस तरह का है, जो कि कन्वेंशनल पॉलिटिकल साइंस नहीं पढ़ती है। जैसे कि पॉलिटिकल पैटर्न्स किस तरह के हैं वोटिंग के, डिसीजन मेकिंग कैसे होती है ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है क्या है, ये Sociology का रेल्म है एंड uh, कहीं ना कहीं पॉलिटिकल साइंस का भी रेल्म है, जो कि बीच में कहीं पे मिल रहा है, ठीक है जी। जैसे कि मैं बात करूँ इंडिया में कि भाई कास्ट जो डायनेमिक्स हैं वो ज़्यादा रो बहुत काफ़ी रोल प्ले करते हैं as far as the voting is concern, ठीक है। सो एक caste dynamics can only be understood when we are understanding sociology of India and voting कहीं ना कहीं जो है इट इज़ पार्ट और गेनिंग पावर कहीं ना कहीं is part of political science. So again दोनों जो है वो क्या है, एक दूसरे के साथ काफ़ी ज़्यादा जो है uh, मतलब इंटरेक्ट करते हैं, काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे से फॉलो कर रहे हैं, ओके। चलिए देन Sociology एंड हिस्ट्री की बात करें हम लोग। सो हिस्ट्री अगर मैं बात करूँ तो it is basically the study of past. हम लोग यहाँ पे जो है स्टडी को पास्ट को स्टडी करते हैं। वाइल Sociology जो है वो कहीं ना कहीं they are more interested in contemporary और रिसेंट पास्ट। हिस्ट्री जो है basically it is more about concrete details है ना, मतलब कि बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्रोनोलॉजीज में इंपॉर्टेंट डेट्स में इंपॉर्टेंट इवेंट्स को पढ़ने की कोशिश करते हैं, हम लोग कंक्रीट एस्पेक्ट्स को देखते हैं। वाइल Sociology जो है वो क्या करती है, Sociology क्या होती है, it is more about generalising, है ना। हम लोग जनरलाइज करने की कोशिश करते हैं या हम लोग कैटेगराइज करने की कोशिश करते हैं, एब्स्ट्रैक्ट हम लोग जो है एब्स्ट्रैक्ट बनाने की कोशिश करते हैं कि एक एक ब्रॉड जनरलाइजेशन कर सके। जबकि हिस्ट्री में जो है कहीं ना कहीं क्या है, हम लोग क्रोनोलॉजीज एंड इंपॉर्टेंट इवेंट्स के ऊपर फोकस करते हैं, जो कि कहीं ना कहीं इवेंट्स या हिस्ट्री को जो है एक एक इंपॉर्टेंट मोड देती है, है ना। कन्वेंशनल वॉर जो कन्वेंशनल हिस्ट्री जो है generally it is like history of kings and wars हम लोग इसमें देखते हैं। लेस जो ग्लैमरस चीज़ें होती है जैसे कि लैंड रिलेशंस है, जेंडर रिलेशंस हैं, उस टाइम के फैमिली किस तरह की है, कल्चर किस तरह का है, वो सब चीज़ें हम लोग यहाँ पे नहीं स्टडी करते। It is more so the realm of sociology, ठीक है। बट आज के टाइम पे क्या हुआ है, like history is very very like दोनों एक दूसरे से बोरो कर रहे हैं। History is far more sociological and social history जो है it is it is stuff of history. ठीक है, हिस्ट्री जो है क्या है, ज़्यादा Sociology को होती जा रही है, क्योंकि अगर मैं बात करूँ जैसे बिपिन चंद्रा जी के वर्क के बारे में बात करें, रोमिला थापर जी के वर्क के बारे में बात करें, तो उन्होंने भी क्या किया है, उन्होंने सिर्फ किंग्स एंड वॉर्स की हिस्ट्री पे जो है फोकस नहीं किया, वहाँ पे उन्होंने ब्रॉड जो है समाज की जनरलाइजेशन करने की कोशिश करी, वहाँ पे जो है जेंडर रिलेशंस या सोशल नॉर्म्स या किस तरह के कल्चरल पैटर्न थे उनको भी देखने की कोशिश करी है या उनको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करी है। ठीक है, सिमिलरली इवन सोशियोलॉजिस्ट ने क्या किया है, सोशियोलॉजिस्ट ने भी जो है हिस्टोरिकल इवेंट्स को ही, कंक्रीट इवेंट्स को स्टडी किया और उससे जो है हमने क्या किया है, उससे हम लोगों ने जनरलाइजेशन करने की कोशिश करी है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ वेबर की, वेबर ने Protestant ethics and spirit of capitalism की स्टडी में उन्होंने जो है देखा कि प्रोटेस्टेंट के एथिक्स जो है वो किस तरह से कैपिटलिज्म लेके आने में जो है इन्फ्लुएंशियल रहे। तो इस तरह के इवेंट्स को भी जो हम लोगों ने ब्रॉडली जनरलाइज करने की कोशिश करी है। ठीक है जी, सो हम लोग एक ही बारी बोलते हैं, ये ये आप बहुत बारी कोट सुनोगे, sociology is nomothetic and history is idiographic, Radcliffe Brown ने बोला था। कई बारी क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है। Sociology is more nomothetic means norms को जनरल जनरलाइज करने की कोशिश करता है एंड कैटेगराइजेशन करता है, और हिस्ट्री जो है इडियोग्राफिक है मीन्स स्पेसिफिक इवेंट्स को जो है कैटेगराइज करता है, स्पेसिफिक इवेंट्स को पढ़ता है, है ना। तो हम लोग देखते हैं कि भाई पहले तो सही था, बट अभी जो है क्या है, हम लोग देख रहे हैं कि भाई इवन दोनों जो जो डिसिप्लिन है वो एक दूसरे के साथ जो है इंटरेक्ट करते हैं एंड Sociology कई कई बारी जो है वो इडियोग्राफी हो जाती है और हिस्ट्री कई कई बारी नोमोथेटिक भी हो रही है। ठीक है, तो ये जो है आपका Sociology एंड हिस्ट्री हो गया। देन Sociology एंड साइकोलॉजी की मैं बात करूँ, sociology now psychology is basically study of behaviour, है ना। इसमें हम लोग प्राइमली क्या कहते हैं, इंडिविजुअल का बिहेवियर पढ़ने की कोशिश करते हैं या उसे समझने की कोशिश करते हैं, जैसे कि उसके कॉग्निटिव स्किल जैसे intelligence, learning, motivations, like nervous system, reaction times, hopes and fears, इन चीज़ों को हम लोग स्टडी करते हैं। ठीक है, एंड Sociology जैसे आपको पता है कि इंडिविजुअल का सोसाइटी से किस तरह से कनेक्शन है, उस कनेक्शन को, उस इंटरकनेक्टेड पोर्शन या उस इंटरकनेक्शन को जो है हम लोग यहाँ पे पढ़ने की कोशिश करते हैं। और कहीं ना कहीं इनका कन्फ्लुएंस कहाँ पे आपको देखने मिलेगा, सोशल साइकोलॉजी में। सोशल साइकोलॉजी में बेसिकली क्या होता है, हम लोग इंडिविजुअल की साइकोलॉजी को पढ़ते हैं but with respect to the other social groups या फिर अदर सोशल इंस्टीट्यूशन की भाई सोशल इंस्टीट्यूशंस में रह के, सोशल ग्रुप्स में रह के इंडिविजुअल जो है किस तरह से इंटरेक्ट करता है, उसकी साइकोलॉजी किस तरह से, तो इसको हम लोग सोशल साइकोलॉजी बोल देते हैं। ठीक है, अगेन ये चीज़ जो है लाइक सोशल साइकोलॉजी में हम लोग इंडिविजुअल से सोसाइटी की तरफ जाते हैं और Sociology में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इंडिविजुअल का बिहेवियर देखते हैं as organised in the society. So vice versa आपको देखने को मिलता है। ठीक है जी, जैसे कि अगर मैं बात करूँ इवन डखाइम, जैसे अगर हम इमाइल डखाइम के बारे में बात करेंगे तो डखाइम ने भी जो है क्या किया, सुसाइड जैसे इवन साइकोलॉजिकल फैक्ट को भी उन्होंने जो है सोशियोलॉजिकली पढ़ने की कोशिश करी है through the broad data that he could collect from the Europe. तो वहाँ से देखने की कोशिश करी है और उन्होंने इंडिविजुअल जो भी सुसाइड के uh, uh, जो भी इंडिविजुअल सोसाइटी के जो भी मोटिव्स थे उनको जो है ना यूज़ करके या ना देख के उन्होंने सोशल जो भी एस्पेक्ट्स है उनको देखने की कोशिश करी थी, ठीक है। यहाँ पे गर्थ एंड मिल्स का बहुत अच्छा कमेंट है that the study of social psychology is an interplay between individual character and social structure and it can be approach both from the side of sociology as well as from the side of biology. So here he says that कि भाई सोशल साइकोलॉजी जो है वो क्या है, वो इंटरप्ले है इंडिविजुअल और सोशल स्ट्रक्चर या फिर सोसाइटी का, और इसे हम sociology as well as psychology से आ, देख सकते हैं, ठीक है जी। So that was basically this part, social sociology and psychology. Now is sociology and uh, social anthropology. So guys, sociology and social anthropology are like they are uh, like sister disciplines and uh, दोनों जो है सिमिलर कंटेक्स्ट में सिमिलर टाइम में ही जो है निकले हैं बाहर। Sociology जो है वो वेस्टर्न यूरोप में निकली थी to understand the complex industrial societies और वहाँ के इंस्टीट्यूशन को समझने के लिए। While social anthropology was also like it was the birth place was the western Europe only, but it was it was to understand the primitive societies या प्रिमिटिव uh, जो हम लोग कह सकते हैं कम्युनिटीज़ uh, जो कि थ्रू आउट कॉलोनियल एम्पायर्स में रह रही थी, ठीक है जी। तो यहाँ पे uh, मेजरली हम लोग जब सोशल एंथ्रोपोलॉजी के बारे में बात करते हैं तो includes archaeology, physical anthropology, cultural history, linguistics and बहुत बहुत सारे एस्पेक्ट्स होते हैं जो कि हम लोग सिंपल सोसाइटीज़ को स्टडी करने के लिए यूज़ करते हैं। वेल Sociology जैसे मैंने आपको बताया, it is study of modern complex societies, ठीक है जी। ना सोशल एंथ्रोपोलॉजी जो है जैसे मैंने आपको बताया it was developed to understand the non European societies जो कि लाइक देवर कहीं ना कहीं प्रिमिटिव सोसाइटीज़ थी, सिंपल सोसाइटीज़ थी, इवन नॉन एडवांस या लेस एडवांस सोसाइटीज़ भी बोल देते हैं, like though it's a value biased term, but इस तरह की जो है सोसाइटीज़ को समझने की कोशिश कर रहे थे हम लोग, ठीक है। That was social anthropology. Now here what happens like social social anthropology वो क्या करता है, वो लाइक फील्ड वर्क के ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो है फोकस करता है। एथनोग्राफिक रिसर्च मेथड्स हो गए, पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन मेथड्स हो गए, इस तरह के मेथड्स को यूज़ करते हैं। वाइल जो सोशियोलॉजिस्ट है वो मोर सो एटलीस्ट जो इनिशियल सोशियोलॉजिस्ट है वो survey method and quantitative data के ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा फोकस करते थे, ठीक है। So this was more so of qualitative data and this was more so of quantitative data, ठीक है। But now what has happened is like this line between social anthropology and sociology has कहीं ना कहीं ब्लर हो गई है। बिकॉज हुआ क्या है भाई, आफ्टर डीकोलोनाइजेशन हम लोगों ने देखा ग्लोबलाइजेशन आया, ग्लोबलाइजेशन से क्या हुआ, जो even this third world countries थे या फिर जो लेस डेवलप्ड कंट्रीज़ थे, इन्होंने जो है क्या किया, इन्होंने ग्रोथ की है, डेवलप हुए हैं। एंड इससे क्या हुआ है, इससे जो डिस्टिंक्शन है लाइक सिंपल सोसाइटी और कॉम्प्लेक्स सोसाइटी का, ये कहीं ना कहीं जो है ब्लर हो गया है। आपको एक ही जगह में एक ही कंट्री के अंदर सिंपल सोसाइटीज़ भी देखने को मिलेंगी और कॉम्प्लेक्स सोसाइटीज़ देखने को मिलेंगी। जैसे अगर मैं इंडिया की बात करूँ आपको यहाँ पे मिक्सचर देखने को मिलता है, आपको ट्रेडिशन का भी मिक्सचर देखने को मिलता है, मॉडर्निटी भी देखने को मिलती है। आपको अर्बन मिडिल क्लास देखोगे तो वहाँ पे मॉडर्निटी देखने को मिलेगी, बट उसके अंदर आपको जो है ओल्ड ट्रेडिशंस भी देखने को मिलेंगे। जैसे आप एग्जांपल लेंगे, जैसे बेंगलोर में जो है या बेंगलुरु में you will find lot of like Karva Chauth मनाया जाता है। तो मतलब इस तरह की चीज़ें अब मिक्स ट्रेडिशनलिटी मॉडर्निटी को देखते हैं। विलेज एंड सिटीज़ जो है वो साइड बाय साइड एग्जिस्ट करते हैं। दिल्ली के आसपास चले जाओगे तो वहाँ पे विलेजेस देखने को मिलेंगे, तो विलेज लाइफ और सिटी लाइफ साथ साथ में एग्जिस्ट करती है, कास्ट एंड ट्राइब साथ साथ में एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो इस करके जो है कहीं ना कहीं सोशल एंथ्रोपोलॉजी एंड Sociology की जो बाउंड्रीज है वो कहीं ना कहीं ब्लर ज़रूर हुई हैं। And again they have been heavily borrowing from each other, दोनों जो है एक दूसरे से बहुत ज़्यादा बोरो कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा सोश-, जो सोशल एंथ्रोपोलॉजी से इनकी स्टडीज़ को यूज़ किया गया सोशियोलॉजिकल स्टडीज़ के लिए। सिमिलरली जो, जैसे हम स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म की बात करते हैं तो that has been use by Durkheim, then eventually Brown and Malinowski ने यूज़ किया एंथ्रोपोलॉजी में, then again Parsons and Merton ने यूज़ किया है इन Sociology. तो इस तरह से जो है पर्सपेक्टिव्स एज वेल एज मेथड्स को जो है काफ़ी ज़्यादा हम लोगों ने यहाँ पे किया है, एक दूसरे के साथ यूज़ किया है। Now we also like, uh, uh, if we talk about, uh, sociology and anthropology in today's era, तो हम लोग देखते हैं कि भाई, uh, Sociology में जो है हम लोग कई कई बारी पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन यूज़ करते हैं, हम लोग, uh, फील्ड वर्क में एथनोग्राफिक रिसर्च वर्क यूज़ करते हैं। सिमिलरली सोशल एंथ्रोपोलॉजी में हम लोग quantitative data and survey methods भी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह के जो मेथड्स है they have been continuously been exchange with these discipline. So that's why like they have very very close relationship sociology and anthropology, social anthropology, specially in India, जहाँ पे हम लोग देखते हैं कि भाई जो इसका, इन दोनों डिसिप्लिन्स का एमरजेंस था वो कहीं ना कहीं जिस कॉन्टेक्स्ट में हुआ था तो दोनों के दोनों जो है उनका काफ़ी क्लोज रिलेशनशिप देखने को मिलता है गाइस, ठीक है जी। So that is it for this particular scope वाला जो पोर्शन है। Now again coming to the exercises, so ये Ncert के पीछे क्वेश्चन दिए हुए हैं, I want you people to do questions, पक्की बात। इन क्वेश्चन करोगे तो then you will be able to consolidate your जो भी हम लोगों ने पढ़ा है। So questions are why is the study of of the origin and growth of sociology important? Discuss different aspects of the term society and how it are different from commonsensical understanding. Discuss how there are great give and take among disciplines today. Identify any personal problem that you and your friends or relatives are facing. Attempt sociological understanding. So this is kind of a, uh, field work for you people. So आपको नहीं करना, just आप थोड़ा देर सोचिए इसके बारे में, but these are the questions you can attempt and try to write them on, and this is going to help you build your answer writing also guys. So, uh, that is it for this particular session. Uh, हम लोग जो हैं we will be coming next with this chapter 2. So till next time guys, thank you very much, and I hope this is making some sense to you people. Till that time, bye bye, all the very best, happy writing.